बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन के संयोजक बनाए जाने वाले हैं। इस पर हम प्रतिक्रिया लेते हैं नित्यानंद राय जी से। ये बात चल रही है कि नीतीश कुमार को आखिरकार कांग्रेस पार्टी दबाव में आकर उन्हें संयोजक बनाने वाली है।
अब बनाएगी नहीं बनाएगी उनका विषय है, लेकिन बनाने का मतलब भी अब रहा क्या। नीतीश जी का न बिहार में कोई जनाधार बचा है, न कांग्रेस का जनाधार बचा है। पूरे देश से कांग्रेस साफ हो रही है। ये लोग जनाधार खो देने के बाद अब लोगों के बीच हम एकता को प्रदर्शित करें, इसलिए ऐसा करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन लोकतंत्र में महत्व होता है मतदाताओं का, जनता जनार्दन का, जो अब बिल्कुल महागठबंधन, घमंडिया गठबंधन के पास नहीं है। देशवासियों के मन में हमारे माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी हैं और नरेंद्र मोदी जी के मन में, दिल में 140 करोड़ देशवासी है। इस बीच में कोई नहीं है, सबका सफाया हो गया है। अब संयोजक बनाना ना बनाना उनका विषय है।
आपको लग रहा है कि नीतीश कुमार संयोजक बन जाते हैं तो इससे नरेंद्र मोदी के सामने एक बड़ा चेहरा हो जाएगा?
कोई नरेंद्र मोदी जी के सामने में कोई दूसरा चेहरा नहीं है, कोई कोशिश कर ले, मोदी नाम केवलम। अब जनता विकास चाहती है, लोग विकास चाहते हैं, देश की उन्नति चाहते हैं, देश का सम्मान चाहते हैं और यह सब संभव कर दिखा रहे हैं माननीय प्रधानमंत्री जी। चेहरा, कोई चेहरा है सामने कहाँ, कोई कोई भी नहीं है और दूर दूर तक नहीं है, बिल्कुल उनके सामने बौने रूप में भी नहीं है। बिल्कुल उसको हम कह सकते हैं कि बिल्कुल ही कोई चेहरा नहीं है जो उनके पसगे में भी हो।
ये जो उद्घाटन होने वाला है राम मंदिर का अयोध्या में, इस पर क्या आप लोग नीतीश कुमार को बतौर मुख्यमंत्री आप लोग बना बुलाएंगे?
देखिए, वो ट्रस्ट का काम है, राम जन्मभूमि ट्रस्ट बना हुआ है, निमंत्रण किसको दे रहे हैं, लेकिन इतना जरूर है कि जो उनकी बातों से लगता है कि 22 जनवरी से लेकर जो राम मंदिर का भव्य उद्घाटन माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के कर कमलों द्वारा होगा, उस समय से मंदिर का दर्शन प्रारंभ होगा और लोग जब तक यह धरती है, जब तक यह सृष्टि है, तब तक लोग आते रहे और दर्शन रामलला का करके पुण्य का भागी बनते रहे। ऐसा तो ट्रस्ट के लोग कह भी रहे हैं। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी भी कहें कि एक सौ तेईस, एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों की भावनाओं के अनुरूप यह मंदिर बन रहा है और सबको इसका दर्शन करना चाहिए।
आपने सुना राम मंदिर को लेकर के भी और संयोजक बनाए जाने को लेकर भी नित्यानंद राय की राय। हमारे सहयोगी शैलेश के साथ प्रकाश कुमार, ABP news, Patna.